वित्त मंत्री के UP टाइप बयान पर बवाल, प्रियंका ने कहा UP का अपमान, अब हर जगह आवाज, UP टाइप शर्म नहीं, गर्व की बात। UP के चुनाव में केंद्र सरकार के वित्त मंत्री nirmala sitharaman का UP टाइप शब्द नया विवाद लेकर आया है। कांग्रेस पूरे मामले को UP के अपमान से जोड़ रही है। फिलहाल nirmala sitharaman के इस बयान पर शायर मुनव्वर राना कहते हैं, उस पर कुछ बोलना अपनी बेइज्जती कराना होगा, वो ना समझ महिला नेता है। कांग्रेस महासचिव priyanka gandhi ने ट्वीट किया कि nirmala sitharaman जी अपने UP के लिए बजट के झोले में कुछ डाला नहीं, ठीक है, लेकिन UP के लोगों का इस तरह अपमान करने की क्या जरूरत थी। समझ लीजिए UP के लोगों को UP टाइप होने पर गर्व है, हमको UP की भाषा, बोली, संस्कृति व इतिहास पर गर्व है। राहुल के ट्वीट पर पहले वित्त राज्य मंत्री फिर खुद वित्त मंत्री ने दिया था जवाब। आम बजट के बाद rahul gandhi ने लिखा कि सैलरी क्लास, मिडिल क्लास, गरीब, युवा, किसान और उद्योगों के लिए बजट में कुछ भी नहीं है। बजट को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस में वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी ने पहले कहा कि rahul gandhi को बजट समझ नहीं आया होगा। फिर nirmala sitharaman ने खुद मोर्चा संभाला और कहा, मैं समझती हूं कि इन्होंने टिपिकल UP टाइप जवाब दिया है, जो UP से भागने वाले सांसद के लिए काफी है। जानिए पांच बातें जिससे हमें UP टाइप होने पर गर्व होना चाहिए। पहला, भगवान राम कृष्ण की धरती है ये। दूसरा, भगवान शिव की काशी यही है, मोक्ष की धरती है ये। कहा जाता है कि काशी में जिसकी मौत होती है उसका मोक्ष तय है। तीसरा, प्रेम की धरती है ये, यहाँ विश्व प्रसिद्ध ताजमहल है। चौथा, माँ गंगा की धरती है ये। पांचवा, खुशबू बांटते हैं हम, UP के कन्नौज जिले में इत्र भारी मात्रा में बनाया जाता है। UP ने देश को नौ प्रधानमंत्री दिए। पहला जवाहरलाल नेहरू, दूसरा लाल बहादुर शास्त्री, तीसरा इंदिरा गांधी, चौथा चौधरी चरण सिंह, पांचवा राजीव गांधी, छठा विश्वनाथ प्रताप सिंह, सातवां चंद्रशेखर, आठवां अटल बिहारी वाजपेयी, नौ नरेंद्र मोदी। सोशल मीडिया पर UP टाइप इस तरह चल रहा है। सपा ने कहा वित्त मंत्री ही नहीं प्रधानमंत्री भी माफी मांगे। सपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता आईपी सिंह का कहना है कि हिंदी भाषा राज्य का सबसे बड़ा अपमान किया गया है। इस बयान पर वित्त मंत्री को ही नहीं देश के प्रधानमंत्री को भी माफी मांगनी चाहिए। जिस प्रदेश ने सबसे ज्यादा प्रधानमंत्री दिए हो उस प्रदेश से ही संसदीय क्षेत्र से प्रधानमंत्री दोबारा चुना हो, उस प्रदेश से एक से एक विद्वान हुए, जहां पर सूर कबीर और तुलसीदास जैसे महापुरुषों ने जन्म लिया हो। देश के प्रधानमंत्री को यह समझना चाहिए, अब वे आठवीं पास को शिक्षा मंत्री बनाएंगे तो ऐसा ही होगा।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।